Hello student, today we are going to learn EVS first unit, our body. In this unit, first chapter is my body. In this lesson, we are going to learn about the different parts of our body. See, this is the picture of our body. यह हमारे body का picture है. तो देखो हमारे body में क्या क्या होता है. तो यहाँ बताया है, my body has many parts. Each parts of the body has a name. हमारी जो body होती है, उसमें बहुत से parts होते हैं, जो अलग-अलग काम करते हैं. और जो अलग-अलग parts होते हैं, उसके अलग-अलग names भी होते हैं. तो देख, चलो देखते हैं कि हमारा सबसे पहला body parts कौन सा है. तो देखो, सबसे उपर जो दिख रहा है, वो है हमारा head. यहाँ पे बताया गया, this is my head. यह कौन सा body part है? Head. H-E-A-D, head. फिर head के नीचे ही है face, F-A-C-E, face, face याने चेहरा. हमारा जो face होता है, उसमें बहुत से body parts contain होते हैं, उसमें बहुत से body parts involved होते हैं. फिर है हमारे arm, arm याने हाथ, हाथ, H-A-R-Y-M, arm, arm. फिर बताया गया है, I have two arms, सबको दो arms होते हैं. two arms याने दो arms होते हैं, दो arms याने दो हाथ होते हैं. फिर head chest, C-H-E-A-S-T, chest, chest याने सीना, छाती, याने chest होता है, this is my chest. chest के नीचे होती है हमारी belly, फिर होते हैं, बेली के नीचे हमारे दो क्या होते हैं, जिससे हम चलते हैं? yes, this is my leg, I have two legs, हमें दो legs होते हैं, और legs से हम क्या करते हैं? चलते हैं, तो चलो हम, और हमारे body parts के parts कौन से कौन से हैं, उसके बारे में detail में पढ़ते हैं. see, this is the picture of our face, face याने chair है, ये क्या है हमारा chair है, और face के उपर क्या होता है? ये हमने पढ़ा है ना, सबसे पहला body parts, head, और head के उपर black color के क्या होते हैं? hair, तो सबसे पहले हम hair की spelling देखते हैं, ह-A-I-R, hair, याने हमारे बाल, फिर है eyes, देखो, हमें कितने eyes होते हैं? हमारे face, हमारा जो face होता है, उसमें भी बहुत से body parts होते हैं, ये मैंने आपको पहले ही बता है, तो यहाँ पे होते हैं हमारे two eyes, कितने eyes होते हैं? हमें two eyes होते हैं. E, y, e, yes. Eyes, eyes याने हमारे आखे. फिर है ear, ear याने कान. कितने कान होते हैं आपको? Two. तो we have two ears. तो ear की spelling क्या है? E, A, R, ear. फिर है हमारा nose, nose याने nose. Nose की spelling क्या है? या no, yes. E, nose. Nose से क्या करते हैं? Smell लेते हैं, खुश्बू लेते हैं और breathing भी करते सासे लेते हैं हम. फिर होता है हमारा mouth. M-O-U T-E-H mouth. Mouth के अंदर क्या होते हैं? Mouth having teeth and tongue. तो teeth की spelling है T-E-E-T-E-H teeth याने दाथ और दाथ के भी अंदर क्या होती है? tongue. जिसे हम हमारा खाना test करते हैं. मिठा, खटा, कड़वा. ये हम में समझता है. तो tongue की spelling जो है? ये है T-O-Y-N-G-U-E tongue. फिर होते हैं हमारे cheek चीक सिऑने हमारे गाल. C-H-E-E-K चीक याने हमारे गाल और हमारे Mouth के नीचे होती है हमारी छोटी सी चीन C-H-E-I यान चीन याने हमारे माउध के नीचे वालना हिस्स जो होता है हुससे चीन केते. ये हो गए हमारे face के पार्स हमारे फेस में भी इतने सारे पार्स होते हैं सी यह जो है यहां यह जो पिच्चर है इसमें हमारे नेक चेस्ट और बेली के बारे में बताया है तो my neck joins the head to the rest of my body जो हमारी neck होती है वो हमारे heads को पुरे body से joint करती है नेक का काम क्या होता है हमें हमारा जो face है हमारा head है इधर उधर घुमा सकते हैं नेक के वज़े से हम पीछे मुल के देख सकते हैं बाजू में देख सकते हैं इधर उधर देख सकते हैं below the neck are the chest और नेक के नीचे क्या होती है हमारी chest चेस्थ याने छाती, C-H-E, Yasty, Chase और चेस्थ जो होते उसके नीचे होते हैं, बेली C, this is the picture of our body, ये हमारे body, ये हमारे body, ये हमारे body, ये हमारे body, it is from the back, याने हमारी feet, जो होते हैं, उसे back कहते है See, this is the picture of our body But in this picture, we learn about our arm and leg तो हमारे arm के अलग-अलग हिस्सों के बारे में हम ये वाले picture में देखने वाले है तो देखो, हमारे जो arms होते हैं, उसमें hand H-A-N-D, hand और E-F-I-N-G-E-R, yes Fingers, fingers से क्या करते हैं, खाना खाते हैं, लिखते हैं, किसी चीज को hold करते हैं, means पकड़ते हैं ये सब काम हमारे fingers और hands का होता है फिर है हमारे legs, हमें two legs होते हैं, जैसे हमें two hands होते हैं, two arms होते हैं हमें two legs होते हैं और legs का काम मैंने आपको बताया है चलने के लिए हम योज करते हैं तो हमारी जो legs होते हैं उसके भी different parts है तो पहला पार्ट है knee के यन double e knee याने हमारा जो घुटना होता है जिसे हम हमारे legs bend कर सकते हैं फिर है हमारी ankle तो ये ankle जो होती है वो हमारे पैर के एकदम से नीचे वाला हिस्सा जो होता है उसे ankle कहते हैं फिर है toes toes जो होते हैं वो है हमारे पैर की उंगलियां पैर की उंगलियों को हम toes कहते हैं और toes, ankle और toes मिलकर बनते हैं हमारा food जिसके बल पर हम खड़े रह सकते हैं, चल सकते हैं यह हो गए हमारे arms और legs के different parts My two arms and two legs are called limbs हमारे जो two arms और two legs होते उसे limbs कहा जाता है Here are picture of some person who have same body parts but difference in height, weight and color Some are fat whereas some are thin, some are tall while some are short Some are straight hair while some are curly hair देखो हम सब के same body parts होते हैं लेकिन हम अलग-अलग दिखते हैं, तो क्यों अलग-अलग दिखते हैं? क्योंकि हम में से कुछ लोग थीन होते हैं, थीन याने पतले होते हैं तो कोई मोटे होते हैं, कोई short होते हैं, तो कोई tall होते हैं कोई किसी के straight hair याने सीधे बाल होते है तो किसी के curly hair याने घुंगराले बाल होते है देखो हम भले ही दिखने में अलग-अलग दिखते है लेकिन हमारे जो body parts होते है वो same होते है सभी लोगों के body parts same होते है of the body हमारे कुछ body parts के या हम spelling पड़ेंगे FACE याने हमारे चेहरा होता है T-O-Y-N-G-U-E टंग-टंग याने हमारी जुबान याने जीफ A-R-Y-M-Y-S-Arms याने हाथ M-O-U-T-H-Mouth याने मू L-E-G-Y-S-Legs याने हमारे पर E-Y-E-S eyes याने आखे C-H-E-E-S-T chest Chest याने हमारा सीना चाती H-A-N-D hand Hand याने हाथ B-E-L-W-L-Y Bailey याने हमारे chest के नीचे का part जो stomach का part होता है Forehead Forehead याने हमारा माथा जिसे मराठी में कपार बोलते है यनो यसी nose Nose याने हमारी नाक यनी C-K-Nake Nake याने गरदन जिसके वज़े से हम हमारे head की movement कर सकते है जो हमारे head को body से जोडते है हो है हमारी neck C-H-E-E-K-S Chicks Chicks याने गाल L-I-B-E-S Limbs Limbs याने हमारे head पहरी ये हो गए हमारे कुछ body parts के spelling ये lesson में हमने हमारे body parts different body parts के बारे में पढ़ा है I hope you understand this lesson Thank you and have a nice day